Union minister Ramdas Athawale. Athawale ji, आपका NDTV में बहुत बहुत स्वागत। लेकिन देखिए, सवाल आपसे ये पूछे जाएँगे कि आपकी प्राथमिक, अठावले जी, आप आवाज सुन पा रहे हैं?
हाँ सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ।
हाँ, अच्छा, नहीं आप थोड़ा व्यस्त थे, मुझे लगा पता नहीं आवाज जा रही है नहीं। मैं आपसे ये पूछना चाहता था रामदास जी कि आप पर ये आरोप लग रहे हैं कि जब एक दलित पीड़िता के साथ आज हाथरस में ये हुआ, Ramdas Athawale जो कि दलितों के मसीहा अपने आप को बताते हैं, वो गवर्नर हाउस में बॉलीवुड के किसी मामले में दिखे एक फोटो में। आपकी तरफ से क्या कोई बयान आया हाथरस पर?
हाँ तो मतलब एक तो नहीं नहीं, हाथरस में जो भी कुछ हुआ है इसकी निंदा हमने इसके पहले ही की है। और दूसरी बात यह है कि आज ये मतलब मुझे मालूम हुआ है कि भाई जो हाथरस के दलित लड़की पर गैंग rape हुआ था और आज उनकी मृत्यु हुई है, तो मैंने इस घटना का आज भी मैंने निषेध भी किया है। ये इसका मतलब ये नहीं कि अगर मैं किसी महिला के लिए मैं न्याय मांगने जा रहा हूँ तो मैं दलित हूँ <clears throat> और मुझे दलित समाज के बारे में मेरी जिम्मेदारी है, मैं मंत्री हूँ और जब दलित पर अत्याचार होता है तो उनको आ, मतलब उनके बारे में भूमिका लेना ये मेरा कर्तव्य है। मैं तीन तारीख को लखनऊ जा रहा हूँ, वहाँ मैं मुख्यमंत्री और गवर्नर साहब को भी मिलने वाला हूँ और जो भी कुछ गैंगरेप हुआ है उसमें जो भी आरोपी है उनको फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए और उस फैमिली के लिए मैक्सिमम आर्थिक मदद भी सरकार की तरफ से मिलनी चाहिए और हमारे आरपीआई की तरफ से भी कुछ मदद हम उनको देने वाले हैं। मैं चार पाँच दिन में मतलब मैं हाथरस जा रहा हूँ और उनके माँ बाप को, उनके फैमिली को मैं मिलने वाला हूँ।
तो आपका ये आपका ये कहना है कि आप तीन तारीख को, तीन अक्टूबर को,
तो ऐसा नहीं है कि मैं दलित हूँ और मैं मतलब हाथरस में जो हुआ है उसके लिए मैं कोई
तीन अक्टूबर को Ramdas Athawale लखनऊ जाएँगे और मुख्यमंत्री और राज्यपाल से, यानी कि you will meet the chief minister and the governor demanding immediate action in this particular case, ताकि तुरंत कार्रवाई हो इस मामले में, इस वजह से आप ये मिलेंगे। अठावले जी, मेरी आवाज आ रही है आपको?
हाँ हाँ आवाज हाँ थोड़ा हाँ बोलो बोलो हाँ थोड़ी आवाज़ कम आ रही
हाँ, मैं ये कह रहा हूं कि आप ये कह रहे हैं कि आप मुख्यमंत्री और गवर्नर से मिलेंगे तीन तारीख को और डिमांड करेंगे कि इस मामले में जल्दी से जल्दी एक्शन हो।
हाँ बराबर। हाँ मतलब जल्दी से एक्शन हो, ये फैमिली के लिए मैक्सिमम क्या दस पंद्रह लाख रुपए की मदद भी उस फैमिली को हो, इसी तरह की डिमांड मैं करने वाला हूँ।
ठीक है,
और मैं चार पाँच दिन में मैं दिल्ली से हाथरस जाने वाला हूँ और वहाँ उस फैमिली के लिए हमारी पार्टी की तरफ से भी कुछ मदद हम करने वाले हैं। तो जो भी कुछ हुआ है ये मत मतलब बहुत बड़ा गंभीर है। और जिस तरह मतलब निर्भया का भी ऐसा हुआ था कि गैंगरेप हुआ था, उसके बाद कई दिनों के बाद उनकी मृत्यु अस्पताल में हुई थी। और हमारा मांग यह है कि भाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में मतलब जब मैं मुख्यमंत्री साहब को मिलूंगा योगी आदित्यनाथ जी को, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट में ये मामला जाना चाहिए और छः महीने के अंदर इनको तो सज़ा मिलनी चाहिए।
नहीं, अब मैं फास्ट ट्रैक कोर्ट की असलियत आपको बता दूँ Ramdas Athawale जी, क्योंकि आपने फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात की तो शायद आपको ये जान के हैरानी होगी कि फास्ट ट्रैक कोर्ट की क्या स्थिति है आज की डेट में।
इसी तरह की भी कोशिश मैं करने वाला हूँ। हाँ।
फास्ट ट्रैक कोर्ट का आलम तो ये है कि एक हज़ार फास्ट ट्रैक कोर्ट बनने थे rape के मामलों के, अगस्त 2019 में सरकार ने कहा था, उसमें से 200 भी नहीं बने हैं। कैसे इंसाफ मिलेगा?
हाँ तो बात तो सही है कि अभी वो कोर्ट का सिस्टम, हाँ कोर्ट का जो सिस्टम है जजमेंट देने का, उसमें कोई बदलाव करने की आवश्यकता है। अगर आपने देखा है कि निर्मला निर्भया हत्याकांड में भी बहुत दिन मतलब चले गए और आखिर में उनको फांसी की सज़ा हुई, तो मुझे लगता है कि छः महीना एक साल के अंदर इसका जजमेंट आना ही चाहिए। उसके लिए कोई रास्ता ढूंढना चाहिए और इसकी सिस्टम में कोई बदल करने की आवश्यकता है, ऐसा मुझे लगता है।
नहीं, मैं आपको बताऊँ Ramdas Athawale जी, ये सवाल आपसे इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि इस पूरे प्रकरण के दौरान ये जो बॉलीवुड और ड्रग्स वो और ड्रग्स वाले पूरे मामले पे हमने भी आपसे बात की पहले, आप उसमें बहुत ज्यादा रुचि दिखाते दिखते हैं, that you are very interested in this issue and less in you know speaking about the about the Dalits. आप दलितों के बारे में बात करते हुए उतने ज्यादा नहीं दिख रहे हैं आजकल जितना आप बॉलीवुड के बारे में बात करते हुए दिखते हैं, बॉलीवुड से रिलेटेड किसी तस्वीर में दिखते हैं।
नो नो
इस आरोप का जवाब आप कैसे देंगे?
नहीं, आपको मैं आपको हाँ मैं अभी जब दलित हाँ दलित पर जब अत्याचार होता है तब मैं आवाज़ उठाता ही हूँ। अभी जब मामला ये मुंबई में ड्रग का मामला था, सुशांत सिंह राजपूत के मृत्यु का मामला था, ये आत्महत्या की हत्या है, निशा सालियन का भी विषय था, और अभी मतलब ये जो तो इसी तरह मतलब जो मामले ये है, तो ये पायल घोष का भी मामला है। तो मैं मुंबई में रहता हूँ तो मेरी जिम्मेदारी थी, जब दलित पर भी अत्याचार होता है तब मैं वहाँ जाता भी हूँ, मैं उनको भेंट भी देता हूँ और मैं उसके संबंध में मेरी भूमिका मैं रखता हूँ। ऐसा नहीं हुआ है कि मैंने ये दलित का कोई मैंने छोड़ दिया और मैं इधर ही मैं बात कर रहा हूँ। जब महिलाओं के लिए मतलब किसी ने किसी ने तो आवाज़ उठानी चाहिए।
अभी दिल्ली में सड़कों पर Bhim आर्मी के जो प्रमुख हैं चंद्रशेखर आजाद, उनका ये कहना है कि सब नेताओं ने फेल कर दिया, राजनेताओं ने फेल कर दिया, सरकार ने, केंद्र सरकार ने फेल कर दिया, इस वजह से उनको सड़क पर उतरना पड़ा है।
और
दलित की बेटी को के साथ आज जो हुआ है वो सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि नेताओं ने अपने आप को बंद कर लिया है दिल्ली में सत्ता में आकर के।
नहीं, मुझे लगता है कि ऐसा नेताओं ने बंद करने का विषय नहीं, हम कोई बंद रहने वाले नहीं है, हम भी फील्ड से आए हैं। मैं दलित पैंथर की मूवमेंट से आया हूँ और मैंने जब जब दलित अत्याचार हुए तब मैंने बहुत बड़ी आवाज़ उठाई, बहुत बड़ी रैली भी हमने निकाली है। ऐसा नहीं कि मेरी पार्टी चुपचाप बैठने वाली है। चंद्रशेखर आज़ाद जी रास्ते पर उतरे, मतलब एक अच्छी बात है कि अपने समाज के लड़की पर अन्याय हुआ, आज उनका डेथ हुआ और उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद जी रास्ते पर उतरे हैं। हम भी जब मंत्री नहीं थे तो हम भी रास्ते पर सबके पहले उतरते थे। तो ऐसा नहीं है कि भाई नेता चुपचाप घर में बैठे हैं, हमें भी मतलब समाज के बारे में पूरी जानकारी है।
तो आप अभी भी उतर जाएं? ये किसने कहा है कि मंत्री सड़क पे नहीं उतर सकता?
नहीं, मंत्री मतलब अभी मंत्री है तो मंत्री भी सड़क पे उतरेगा तो फिर लोग बोलेंगे भाई मंत्री कैसे बने, मतलब मेरे पार्टी के तरफ से जरूर हमारे लोग रास्ते पर उतरेंगे, लेकिन मंत्री का विषय ऐसा ना नहीं है कि भाई सड़क पर उतरने का।
नहीं, ये ये आप मानते हैं ना कुछ गलत हुआ है? अठावले जी, आप मानते हैं ना कि उस लड़की के साथ गलत हुआ है,
तो हम भी हाँ हाँ, गलत हुआ है ना, गलत हुआ है, बहुत बड़ा गलत हुआ है, बहुत बड़ा गंभीर घटना है और ये गंभीर घटना में आरोप
तो फिर आवाज उठाने के लिए अगर आप पहले सड़क पर उतर सकते थे तो अभी क्यों नहीं उतर सकते?
नहीं नहीं, उतर सकते हैं ना, मतलब सड़क सड़क पर उतरने के लिए अब हमारे मुंबई में हमने कल भी हमने प्रदर्शन रखा है, तो ऐसी कोई बात नहीं है कि हम दलित पर होने वाले अत्याचार को हम अवॉइड कर रहे हैं।
ठीक है,
अरे हमारे समाज पर अत्याचार होता है तो हम क्यों चुप बैठेंगे?
ओके,
हम भी मंत्री हो तो क्या हुआ, हम तो मंत्री है तो हमारे समाज के लिए मंत्री है, समाज ने हमको मंत्री बनाया है, तो इसीलिए ऐसा कोई बात नहीं है कि भाई हम चुपचाप बैठते हैं, हम हमेशा हम रिएक्शन देते हैं।
ठीक है, okay. Mister Athawale, thank you so much for speaking to NDTV. Thank you.